कि अधियारी कर रहे हैं आज इस सेशन के अंदर हम डिश्टर लॉजिक के बहुत सारे जो प्रिवेसर कोशन है आज हम इसको कवर करने वाले हैं डाई हूप जो सेशन है आपके लिए बहुत जादा बेनिफिशल है और सेशन को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारी अंडूइड आप आप आपने इंस्टॉल नहीं करी है तो इंस्टॉल कर सकते हैं हमारे Android app Google Play Store पर अविलेबल है और जो नाम होगा जो आप का डाट इस डिजी मेंटो एजूकेशन हमारे बहुत सारे comprehensive courses जो है वो हमारे platform पर अविलेबल है जैसे अगर आप गेट के तियारी करना चाहते हैं तो हमारे जो comprehensive courses जो है वो हमारे platform पर अविलेबल है अपनी सारी information के लिए इस नंबर पर पर कॉल भी कर सकते हैं और 9821-876104 और 9821-876102 इस नंबर से सारी information को भी आप यहां से ले सकते हैं तो कल कुछ questions से जो हमने कल कवर किये थे हम उससे थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और भी कुछ नए questions को आज हम cover करने वाले हैं अगर आपके पास full adder को बनाने के लिए आपके पास कुछ and gate है और gate है और exor gate है इन तोनों case में आपको implementations हैं उसलिए कितने gates की हमें यहां से जरूरत है अगर आपके पास full adder है उसको implement करने के लिए आपको कितने और gate की जरूरत है और कितने आपके पास exor gate की जरूरत है okay so the correct answer here is option number d d जो है वो इसका I'm sorry I'm really sorry the correct answer here is c c इसका सही answer है देखो जो implementations है मर पास multiple अलग-अलग implementations यहां पर है मैं सभी आपको इस दर दिखाव जयता हूं और ताकि एक idea आपको मिल जाए ठीक है ताकि पूरा concept आपको clear भी आ जाए ठीक है तो सबसे पहले अगर आपके पास full adder digital logic है तो उसकी implementation कैसी है तो पहली एक ऐसे implementation आपके पास है जहां पर you can use 2xor आप use कर सकते हूं और साथ-साथ 2and है और 1 or gate है याने कि यह दिखार आपके पास xor xor 2xor 2and 1 or तो यह पहली implementation है और अगर आप इस option को check करने की कोशिश करेंगे न तो यहां पर किसी से match नहीं कर रहा है क्योंकि जो पहली implementation आपको बताए थी कि आपके पास जो पहली implementation आपको दिखाए थी तो यहां पर आपके पास 2xor होने चाहिए आपके पास 2and होने चाहिए और 1xor है और जो किसी option से match नहीं कर रहा तो यानि कि पहली जो implementation है वैसे यह implementation भी सही है लेकिन हाँ यह थोड़ा सा आप इसको implement नहीं कर सकते क्योंकि इस यह option से match नहीं करेगा उसके लावा दूसरी एक और implementation है जो मैं आपको screen पर दिखा रहा हूँ तो यह आपके पास है अगर आपके पास एक full adder आप बनाना चाहते हो with the help of half adder तब आप इस implementation को भी आप यहां से देख सकते हैं अब जैसे इस case में अगर आप देखने के कुशिश करेंगे ठीके तो यह तो आपके पास एक half adder है और अगर मैं इसको full adder दिखाऊंगा और एक आपके पास और gate है तो इस दूसरी implementation को भी आप यहां पर देख सकते हैं तो अगर इस options को check करेंगे तो वो शायद option number C से match करेगा क्योंकि यहां पर आपके पास दो and है दो और है और दो एक्जॉर है यानि कि अगर आप एक दो half adder को use करकी एक full adder को बनाना चाहते हैं तो यह दूसरी implementation है जो कि option number C से match करेगा otherwise options जो है थोड़ी से tricky है क्योंकि इस implementation को देखेंगे लिए आप directly आप इसको implement कर सकते हों बड़ों किस option से match ही नहीं करेगा लेकिन हाँ अगर आपके पास दो एक्जॉर है तो half adder है और उससे full adder बनाएंगे तब आप इस question को solve कर सकते हैं तो इसकी implementation जो है मैं आपको screen पर I think आप थोड़ी पर आपको share भी किया था तो आप इसको देख भी सकते हैं ठीक है और मैं दोनों circuit को एक बार इधर द्वारा से को कई साथ लोगों को difficulty आती है तो दोनों को थोड़ा clear करके आपको दिखाता हूं ठीक है तो पहली implementation है और यह आपकी दूसरी implementation है तो अगर यह available है यह आपकी पहली implementation है यहाँ पर आपके पास एक एक जॉर है आपके पास तो यहाँ पर आपके पास एक एक जॉर है तीन एंड है और एक और गेट है तो जो किसे से match नहीं करेगा लेकिन दूसरी implementation है अगर आप यहाँ से full adder को बनाना चाहते है विदर अग half adder तब आप इस implementation को यहाँ से देख सकते हैं तो यहाँ पर आपके पास दो एक जॉर है यहाँ पर दो एंड है और एक यहाँ पर और की तरह रहा है I think this also this I think यह जो इदर दिखा रहा है आप इसको इदर चेक भी कर सकते हैं इसके लाब भी multiple implementations है जो आप इदर चेक करेंग का okay let's move on to the next question here next question हमारे पास है यह RAM chip has the capacity of 1024 words of 8 bits यानि की 1K x 8 आप की पास है the number of 2 x 4 decoders with enable lines needed to construct a 32K x 8 RAM from 1K to 8K RAM तो इसको समझे लिए कोशिक कर दो बारा से आपर क्या हो चाहता है कि आपको एक RAM chip आपको यहाँ से बनाना है और जो उसकी capacity है वो यहाँ पर 1024 word के आसपास है और हर एक word का size है 8 bit यानिकि पहर इंप्लिमेंटेशन होगी 1K x 8 यानिकि हमसको बोल सकते हैं हाँ से 1024 x 8 यह in terms of bits में इधर given है and then they said कि the number of 2 x 4 decoders with enable lines need to be constructed आपके पास एक decoder है जहाँ पर 2 x 4 decoder है यहाँ कुछ इस सरी कैसे रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपके पास 2 input है और आपके पास 4 output है ठीक है because यह decoder है और 2 x 4 को हमने यहाँ से बनाया है और इसके अदर एक enable line है ठीक है enable line और construct यह implementation यह आपर given है कि आपके पास एक 32 k x 8 RAM है ठीक है यानि कुछ ऐसा इसको बोल सकते हैं कि हम जो बनाना चाहते हैं यहाँ से वो है 32 x 1024 x 8 by using this हम इसको यूज करना चाहते हैं तो कैसे इसकी implementation है आप यहाँ से देख भी सकते हैं अब इस implementation को देखने कोश्च करो कि जो target हमार पास होगा ना this is target capacity तो वह कुछ ऐसे होगी आपके पास 32 k x 8 RAM ठीक है यानि कि 8 bit हम लोग यहाँ से बोल सकते हैं ठीक है और जो basic हमार पास given है वो होगा आपके पास 1 k x 8 और कितनी chips के हमें requirement है वो हमें use करना पड़ेगा यहाँ कर दो यानि कि 32 k multiplied by 8 divided by 1 k x 8 तो यह दो नहीं से कर जाएंगे k और k भी यहाँ से हट गया तो यहाँ नहीं कि आपके पास total 32 chips की हमें जरूत होगे ठीक हमें 32 chips की हमें यहां से जरूत हो होगी और जो कि 2 raise to power 5 से इधर represent कर रहा है अब इस कुम्प्लिमेंट करने के लिए हमें कुछ decoders भी use करने पड़ेंगे और हर एक decoder का size है वो 2 x 4 है 2 x 4 तो यानि कि जो भी value आपके पास आ रहा है अगर इसका logarithmic में आपको लिए लूँगा तो आपकर से इधर पदल जाए 2 x 4 था तो यहां से अगर आप चेक करेंगे तो value आपको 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 निकलेगी 5 यान कि total आपके पास 5 decoders की हमें ज़रत पड़ेगी और यह जो है वो option number B से match करेगा तो option number B is the correct answer of this question ठीक है so I hope you understand concept आपको समझ में आपकर नहीं समझ आया तो आपको से इधर पूछ भी सकते हैं चालो, now let's move on to the next question here next question a 4 bit ripple counter and 4 bit synchronization counters are made up using flip flops having a propagation delay of 10 nanoseconds each if the worst case delay in the ripple counter and the synchronous counters B, R and S respectively then what are these values ठीक है यह हमें यहां से इधर बताना है फिर से देख लो, question को समझो और फिसको time लो I will give you some time, इस question को solve करने के लिए आपको time दूँगा पहर एगर question को बढ़ से समझ लो, यहां पर क्या बुचा गया है कि हमें 4 bit ripple counter हमें यहां से बनाना है ठीक है देखो जो counters है multiple अलगने type के counter जो है वो हमारे पास आते हैं पहला जो इधर दिखा रहा है आपके पास वो ripple counter आपके पास है अभी ripple counter कैसे है मैं इसको screen से आपको दिखाता हूं ताकि थोड़ा सा concept आपको यहां से समझ में आ जाए ठीक है तो जो भी आपके पास ripple counter है इसका मतलब क्या है कि अगर screen थोड़ा सा अगर मैं इससे दिखाता हूं इधर से circuit को थोड़ा easy दिखाता हूं ताकि इस चीज़े समझ में आ जाए diagram के साथ तो यह दिखार आपके पास ऐसे ripple counter ठीक है जो अगर आप इसको देखने कोशिच करेंगे तो ripple counter के अंदर जो यह तो इधर दिखार ना this is representing की input क्या है और यह जो है आपके पास clock है तो ripple counter का मतलब क्या होता है कि जो पहला आपके पास flip-flop है इसका जो भी output है मैं उस output को as a clock देते हैं दूसरे दूसरे के अंदर याने कि they are dependent on each other right मतलब जो आपने जो input दिया है input तो same दे दिया जैसे j और k flip-flop है इन दोनों का input तो हमने same दे दिया दोनों case में हमने 1-1 दे दिया यहाँ पर यह 1-1 दे दिया but the only thing is they are dependent based on case का output क्या है जैसे q0 की जो value होगी हमारे पास वो इस case में आपके पास as a clock कितर है यहां पर हमें इसको देगा तो यह होगा आपके पास ऐसे रिपल काउंटर ठीक है और रिपल काउंटर की अलगरा implementations है जैसे यह वाली दूसरी एक और implementation जो है मैं आपके शेयर कर रहा हूं ठीक है जो पहला आपके पास output है हम दूसरों को ऐसे clock दे देंगे और यहां पर भ है वो दूसरों के अंदर आज़े clock की तरह काम करेगा ठीक है तो दूसरों के इसे रिपल काउंटर यह पहला पाट है अब दूसरा आपके पास फोर बिट सिंक्रनाइजेशन काउंटर अब होता है कि जो आपकी जो clock है वो सेम रहती है राइट दो clock विल भी सेम ठीक है अब अब और आपके पास फोर बीट सिंक्रनाइजेशन काम अब होता क्या कि जो रिपल काउंटर जो होता है उसमें डिले जादा होता है क्योंकि पहला जो आउट पूट हो वो दूसरी के अंदर जाएगा और दूसरे का जो आउट पूट होता है वो पूर्थ पर आपके पास यानि कि जो रिपल काउंटर का जो डिले है वो ज्यादा होता है और जो सिंक्रनेस काउंटर होते हैं यहां से तो पहला दोनों का डिप्रेंस आपको समझ में आया अब रहें बोला है कि we have 4-bit ripple counters and we have 4-bit synchronization counters are made using replies having a propagation delay of 10 nanoseconds each यानि कि आपका जो propagation delay है वो 10 nanoseconds के आसपास है अब यानि कि ripple counter का जो delay है वो ज्यादा होगा उसमें क्या होगा कि आपके पास 4 bit है तो यानि कि आपके पास 4 का जो output होगा वो multiply हो जाएगा ठीक है यानि कि अगर आपक है पर वो हो जाएगा आपके पास 40 nanoseconds लेकिन जो synchronous आता है उसकी जो delay है वो सेम रहता है synchronous सेम रहेगा उसकेस में because there's synchronous ना तो इस होगा यहाँ पर 10 nanoseconds ही यहाँ पर रहेगा यानि कि पहला होगा आपके पास 14 nanoseconds और यह हो जाएगा आपके पास 10 nanoseconds ठीक है तो वर्स्ट केस डिले इन दे रिपल counters and the sickness counters of RNS respectively यानि कि इसका जो delay total delay maximum यहाँ पर कितना रहेगा यह हमें बताना है और I think मैंने आपको question में बता ही दिया है बट फिर भी answer मुझे बता दो चलो और by the way the correct answer of this question here is option number B और B ही मैंने आपको सम्झाव भी दिया था तो B विले विए the correct answer of this question okay clear देख लेता है next question देख लेता है if the input J is connected through K input of JK then flip flop will behave as which of the following option option number A D type flip flop option number B T type flip flop C SR flip flop and D is toggle toggle switch ठीक है फिर से देख लो एक बार if the input J is connected through K input for JK flip flop then flip flop will behave as which of the following यानि कि अगर आपके पास JK flip flop है और the input of J is connected through K यानि कि दोनों का input same है तो इस case में JK flip flop कैसे behave करता है yes the correct answer here is option number B B आपका विल्कुल सही answer है ठीक है देखो basically दो चीज़े हैं JK flip flop में इसका table आप पहले से बना लो ताकि इस question को समझना आपके लिए बहुत easy होगा तो इस तरह question को use करने के लिए आप इसकी table पहले से use करो ठेक है लेकिशो यह देख एक्सामपल तो मैंने J ले लिए, K ले लिए, मैं Q ले लिए, और Q next को मैंने से बना दिया है सबकी वालू 0-0-1-1-1-1-0-1-2-1-1-1-1 ठेकै जिये कि फिल फिल पलॉफ है एक तरीके से sr fliplock की थोड़ा सा implementations है यानि कि set and reset set यानि कि अगर सब की sql value 1 है तो विससे सारी values 1 हो जाएगे otherwise r मतलब reset अब इससे पहला वाला case है यहाँ पर sr r दोनों की value यहाँ पर अगर same है these inputs are same तो उस case में जो output है वो भी same रहेगा तो यहाँ पर 0 1 आएगा अगर यहाँ पर 0 1 है तो यानि कि यह होगा एक तरीके से reset ठीक है क्योंकि यहाँ पर is scale value 1 है और यहाँ पर जो set है उसके value 0 है तो यहाँ पर आपके पास reset होगा यानि कि सब की value जदर 0 हो जाएगे फिर next value है आपके पास 1-0 as well as 1-0 तो इस case में क्या होता है कि दोनों की values जो है वह आपके पास 1 और 1 हो जाएगी दोनों case में और next अगर आपके दोनों case में 1-1 है तो इसका मतब है जो भी आपका पहला input था उसका opposite यहां से हो जाएगा तो यहां से 1 as well as 0 होता है तो यह आपके पास jk flip-fl जाओ ना हमें अब इसके ज़रूत ही नहीं कि नहीं बोला कि इन थभी values में से हम इन चीज़ों को ही use करेंगे ठीक है इस तरीके से यानिकि आपके पास j और k की value same है तब आपके पास qn के value यहां पर क्या रहेगी तो यहां पर देख करो अगर दोनों के वाज़े आपके प आप देखो गई वो टी फिफ्लॉप की तरह ही हो टॉगल की तरह ही काम कर रहा है बागी चीज़े values को हम यूजर नहीं करेंगे तो यानिकि यह जो चेक कर रहा है वो option number B से match करेगा ठीक है यानिकि आप अगर यह आपके पास jk flip-flop है तो jk flip-flop का जो input है वो दोनों अग mod 19 counters the number of flip-flops required is अगर आपके पास mod 19 counters आपको चाहिए तो आपको कितने flip-flops की हमें ज़रत पड़ेगी option number A that is 3, option number B is 5, option number C is 7, option number D is 8 yes the correct answer here is option number B, B इसका सही आपसा है देखो दो चीज़ें यहाँ पर important है इन्होंने बोला है कि mod 19 counter ठीक है इसका मतलब क्या है कि हमें 19 तक हमें count करना है यानिकि हम 0, 1, 2, 3, 4, up to so on 18 हमें इन numbers को यहाँ से count करना है इसी तरीके से आपके पास यह counter यहां से निकलता है अब जनली क्या होता है कि जब भी हम counters हम लोग बनाते हैं तो अलग type of counters है जैसे ripple counter है या फिर आपके पास synchronization counter है अब जनली जो ripple counter है उसके अंदर जो number of counting जो है वो जादा कर सकते हैं बड़ जो भी counters आप यहां से कर रहे है तो make sure कि इस ripple counter जो है उसके जो counter जो है ज्यादा होते वो power की basis पर ही यहां से होता है जैसे 2 raise power 1, 2 raise power 2, 2 raise power 3, 2 raise power 4 इस तरीके से यहां से होता है अब इस counters के लिए हम automatically यहां से एक table हम लोग यहां से बना सकते हैं और table के वीसे इस question one लोग यहां से बना सकते हैं अब कितने flip-flops चाहिए जैसे अगर आप आप से ripple counter है तो कितने flip-flops हमें चाहिए उसको use करने के हम इसको modulus हम लोग यहां से निकालते हैं अब जैसे अगर मैं 2 raise power 1 करेंगे यानि कि आपके पास सिर्फ एक ही flip-flop है तो यहां से 2 ही count कर पाएंगे या तो हम count 0 करेंगे या फिर count 1 को use करते हैं अगर आपके पास 2 flip-flop है तो यहां कि 2 raise power 2 निकलेंगे यानि कि total आपके पास यहांसे 4 values को हम calculate कर सकते हैं यानि कि 0, 1, 2, 3 हम total यह हम यहांसे calculate करेंगे अगर मैं 2 पाउर 3 होगा तो यहांसे total 8 count कर सकते हैं यानि कि 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, as well as 7 यानि कि 0 से लेकर 7 तक और अगर मैं ripple counter यूज़ कर रहे हैं तो यहांसे आपको team plot से आफा काम हो सकता है ऐसे ही अगर मैं 2 पाउर 4 हम लोग करेंगे तो यानि कि हम total 16 हम calculate कर सकते हैं 0 से लेकर till 15 और अगर मैं 2 पाउर 5 हम लोग करेंगे तो हम यहांसे 32 को calculate कर सकते हैं यानि कि 0 से लेकर till 31 ठीक है अब जो भी हमारी कितने flip-flop चाहिए वो इन दोनों के बीच में ही decide होगा यानि कि 4 तो नहीं हो सकता ठीक है क्योंकि 4 से हम सिर्फ total 16 तक ही calculate कर सकते हैं लेकिन हाँ अगर हमारे 5 flip-flop है तब आप इस calculations को आप यहां से देख सकते हैं तो कहने का तब है कि to calculate this we just have to find logarithmic अगर में logarithmic 19-2 और इसका जो ceiling value निकलेगी तो आपको असफ़दा से जाया है कि total आपके पास कितने flip-flops की जरूरत है और सो चेक करेंगे तो यहां से आपके पास total 5 निकलेगा और इसी वज़े से B will be the correct answer बी जो है वो आपका सही answer है ओके चाहलो नेक्स कोशन which of the following conditions must be met to avoid race around problem अगर आपके पास race around problem है तो अगर आप race around problems फे avoid करने के लिए हमें कौन सी condition यहां पर होनी चाहिए और I think यह जो TP जो यहां पर represent कर रहा है वो delay दिखा रहा है यहां से I think because TP की value यहां से ने दे गई है इमाजिनिंग की T जो है वो toggle flip-flop हो सकता है शायद और यह पर T I think हाँ एक चीज़ और यहां से हो सकता है कि यहां पर T का उतलब है that is representing time period ठीक है वो time period को यहां से represent कर सकता है और TP जो है it is representing propagation delay ठीक है वो propagation delay होगा और I think जो T यहां पर दिखा रहा है इस सरीक है से I think this is representing as a time generally यहां से इदर निकालता है ठीक है तो this is what they are asking which of the following condition must be met to avoid race around problem I think you understand the problem now give an answer here yes the correct answer I guess आप लोगों ने calculation कर दी दिया है the correct answer here is option number B 20 का सही answer है यानि कि जो भी आपकी conditions यहां पर होनी चाहिए ठीक है तो पहला है आपका जो time period जो है वो यहां से जादा होना चाहिए और propagation delay से मतब एक तरीके जादा होना चाहिए और time period से कम होना चाहिए ठीक है तो तब आपके पास एक round race round problem से हम यहां से avoid कर सकते हैं तो correct answer here is option number B B is the correct answer next question How many flip flops are needed to divide the input frequency by 64 how many flip flops are needed to divide the input frequency by 64 so I think same value यहां पर निकलेगी because 64 यहां से दिया गया है तो यानिक इसका logarithmic लेलो logarithmic of 64 base 2 or I think this value should be 8 6 I am sorry that will be 6 so the correct answer here is option number C इसका सही answer होगा option number C next which will be the equation of the simplifications of the given K map आपके पास K map है और हमें इसके simplifications का answer आपको उचे बताना है ठीक किस option से match कर रहा है I think easy question है यह तो बहुत easy question है this is from the K map तो को इस question मों solve करने के लिए आपको दो चीज़ों की जरूरत है पहला आपके पास prime implicant क्या होता है essential prime implicant यहां पर क्या है क्योंकि हमारा जो भी solution होगा न वो essential prime implicant के basis पर ही होगा ठीक है अब वैसे अगर समझने की कोशिच करो तो यह जो है एक तो यह वाला एक आपके पास क्यों यहां से बन सकता है उसके लाबा आप इस corner को भी यहां पर use कर सकते हो इधर भी आप इन तिनों को भी आप यहां से यूज कर सकते हो इस तरीके से ठीक है तो obviously इतने दो solutions आपके पास होगी तो in any way अगर आप देखने होगी कोशिच करेंगे यह जो इधर रिपरसंट करना यह वाला यह आपका आपके पास हमेशा आपके पास होगा ठीक है तो यानि कि पहले options को चेक कर लो जो हमेशा हमारे solution में होगा वह होगा यह वाला क्योंकि essential prime implicant है right essential prime implicant सबसे बहुत को चेक कर लो तो यानि कि जो इधर रिप्रेसेंट कर रहा है वह आपके बास C d complementation as well as I think this is presenting as well as c as well as d complementation को यहां से दिखायागा जो भी solution होगा c d complementation यहां पर हो गई होगा और ठीक है आपके यह होगा आपके बास c I think I'm sorry this is less अगलत यहां से तो यहां से आपको c d तो नहीं होगा यहां से इस A but के वज़ए से हमसको यहां से यहां से यूज़ करेंगे तो यह आने की आपके पास A as well as B complementation हमेशा आपके solution में होगा ही होगा थीक है पहले option पर यहाँ पर भी यहां पर भी अविलेबल है और यहां पर भी अविलेबल है यानि का सच्छिट का इंप्लिमेट जो है वो हमें हर एक सॉलुशन पर यहां पर गिवन है ठीक है पहले चीज हमने देख लिया अब दूसरा हम देख लिए तो कौन आगर टीवाइड करेंगे कि यह पर इसका सबीसर Свेंद कोॉषिश करते हैं तो obviously हम directly बाग भी solve करने के ज़रोत नहीं है हम directly हम बोल सकते कि yes c should be the answer c जो है वह आपके solution पर होगा बट फिर भी मैं इस explanation करके आपको दिखा जिता हूँ तो अगर मैं इस corners को अगर आप बहुत चेक करेंगे ना इस case में क्या होगा कि इन दोनों case में we can find this value जो आपके पास d complimation होगा और इन दोनों के वज़़े से आपके पास b complimation यहाँ पर होगा solution में आपके पास b complimation और d complimation होगा जो की इधर given है ठीक है और तीसरा आपके पास b complimation c complimation है यानि कि तीसरा जो cube हम लोग यहाँ पर use करेंगे वो यह वाला होगा this one हम इस वाले cube को हम लोग यहाँ से use कर सकते हैं तो अगर मैं इसको calculate करने की कुशिश करेंगे तो यहाँ से आपके पास c complimation और साथ-साथ b complimation आपके पास आएगा तो यानि कि पहला हो गया a b complimation दूसरा b complimation d complimation तीसरा c complimation और b complimation ठीक है तो इसी वज़े से c विल भी ते correct answer ठीक है हम actually थोड़ा सा हम दिमाग से थोड़ा सा खेलेंगे ना तो question को solve करने का time मतलब बच जाता है मतलब ऐसा नहीं कि आप सारे question को check करो नहीं है ऐसा दरत ही नहीं है क्यूंकि दो को हमें simplify करना है और जो literal है वो कम से कम होने चाहिए और little कितने आने वाले हैं उससे पता जाता है कि आपका cube का size कितना होगा जैसे इसका जो cube का size है वो 4 है इन corner का size वह भी आपके पास 4 है और इसका भी 4 है जब भी आपका size आपके पास 4 आता है तो उस case में आपके दो little हों ह है क्योंकि आपके पास 4 variables है और इसको हम 2 little को में use करेंगे 4-2 ऐसा कुछ आपके पास इदर आता है और अगर आपके पास total इसका size cube का size अगर आपके पास 8 है तो आपके पास 1 liter लाएगा और आपके पास जो भी है यहां पर जैसे कर जो भी number of variables है ठीक है जैसे variables आपके पास x है उससे minus कर दो जो इसकी powers है जैसे जो little आपके पास आ रहे है जैसे 2 है या 4 है मतलब essential prime implement implement है या जो बड़ा आपका size है उसके विसे हम बेले को निकाल सकते है तो as of now you can see the correct answer here is option number C ठीक है next question I have given the answer here the digital implement multiplexer is basically a combinational logic circuit to perform the operations option number a and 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 option number b or as well as or option number c and and or option number d is or and and फिर चेक करो digital multiplexer हमें multiplexer को हमने यूज किया है पहले तो बताये digital multiplication multiplexer is basically a combinations logic circuit to perform the operations ठीक है तो हम इसको यांसे बताना है है एंड तो यह निसको multiplexer को यूज करने के लिए कौन-कौन से gate के हमें जरत पड़ती है yes the correct answer here is option number c c is का सही answer है ठीक है तो that is add as well as or तो जो circuit है circuit obviously मैं आपको बना भी सकता हूं बट फिर भी आपको बस है तो मैं आपको दिखा जाता हूं ठीक है तो यह अगर आप screen पर देखोगे तो this is how you can see this multiplexer तो सबसे पहले हमें यहां पर combination circuit तो यह यह लास्ट कोशन था जो हम लोग यह से solve कर रहे थे and you have to answer here in the chat so what is two's combination of 101 with base 3 तो हमें इसका two's combination हमें यहां से करना है तो two's combination निकालने के लिए हमें क्या करना है या तो one's combination निकाले या फिर आप two's combination आप यहां से निकाल सकते हैं और फुर्दे पहरे कल्की class में हमने इसको बताया था क्या तरीका है किस तरीके से हम सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यहां पर जो है वह आपके पास में यह एक हमारा discussion था राइट इस two one two one with you know base 3 तो उसकी answer होगा there is option over c c was the correct answer in yesterday's class so we'll start the answer of this question the decimal equivalent of hexadecimal number a c 7 b base 16 हमें इसकी decimal equivalent को हमें यह से बताना है बी जो है वो इसका सही answer है absolutely right जो लोग नहीं सब कवर कर पा रहे हैं मैं इसका answer आप को यह से बता रहेता हूं तो जैसे because hexadecimal value है तो यह बी को रप्रसंट कर रहे है बी इस रप्रसाइट नहीं 11 इंटू 16 देस पावर 0 हम लोग करेंगे उसके साथ 7 इंटू 16 देस्ट पावर 1 प्लस C होगा डाइस रप्रसंटिंग 12 12 x 16 देस्ट पावर 2 और फिर हम करेंगे 10 x 16 देस्ट पावर 3 ठीक है तो इसकी वालो जहां पर आपके पास आएगी इसकी जो आपको हमेशा याद होनी चाहिए ताकि इस कालेशन को आप एजरी निकाल पाएं और अगर इस वालो को आप सॉल करेंगे दन आए थिंग यू बड़ तो फाइड दांसर है देट अंसर शुड वी 111 44155 राइट वी जो है वह आपका सही आंसर है चलो नहीं आपका सही आंस 30 डिजिट्स की है अगर आपके पास एक डिजिटल नंबर है और हमें डिजिट्स को हमें बताना है इंटम्स बाइनरी और बाइनरी के कितने डिजिट्स की हमें जरुत होगी शायद आप फेस कोशनों सॉल्व कर पाएंगे येस अंसर का सही आंसर है तो सबसे पहले चीज है कि हमारे पास एक डेसिमल नंबर है और यह डेसिमल नंबर है वह आपके पास 30 डिजिट्स का है ठीक है अब 30 डिजिट्स का है कि कुछ ऐसे प्रिजिट्स कर सकते हैं कि जो अब आपके पास है दाट इस वान जीरो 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 अप टु सुन सम जीरो इस देर ठीक है अब ध्यान देना अब जो डेसिमल नंबर है जो 30 डिजिट्स का है उसकी एक रेंज होगी यानिकि सबसे छोटी नंबर क्या होगी और उसी तरीके से इसके सबसे बड़ी वालिव कौन सी होगी यानिकि सबसे बड़ी वालिव होगी जहां पर हम हर एक केस में हम 9 ही आयागा सब केस में ठीक है तो यानिकि सबसे चोटी वालिव है चोटी वालिव की वाल्यू कितने होगी सबसे चोटी वालिव होगी और उसी तरीके से सबसे बड़ी वालिव क्या होगी तब आप इस कुछनों कर सकते हैं अब इस कुछन को देखने के कोशिश करें इन्होंने बोला कि हाओ मैंने डिजिट्स वुट दब बाई रिप्रेजेंटेशन है अब यानिकि वह नंबर है वह मिनिमम इसने डेसिमल नंबर सबसे चोटी वालिव यह होगी और जो सबसे बड़ी वालिव है वह यह होगी अम हमें इसको बाईनेरी में करना है यानि कि जो भी वालिव होगी वह टूरेज पाउर एन की वेसे पर मैं इसको लिखा है ठीक है ताकि आया वांट तो इस सब्सक्राइब यहां से लिख सकते हैं अब अगर मुझे एन की वालोग निगालना है तो दो साइट पर हमें लोगार तो मैं लोगार्थमिक 10 रिख पाउर 29 विच इस लेस देन लॉग 2 रिख पाउर एन कुछ वाली हाफर आपके पास आएगा इसको देखने की वाजैसे जो वाली कुछ ऐसे होगी हमार पास that is 29 विच इस लेसे एक्वर टू एन लॉग 2 इस तरीके से इसके वाली हमार पास आ पालना है तो आइकन से देवाली ओ एन शुट बी ग्रेट देन और एक्वर टू 29 वाई लॉग 2 और इसकी यह वाली हमार पास आएगी जाट है सील वाल्यू और अगर आप इस वाली को कल्कुरेट करेंगे I think the correct वाल्यू here is going to be nearest as 97 तो 97 के आसपास होंगे अब उसी तरीके स से जो हमारी सबसे बड़ी वाल्य है जो मैकेसिम वाल्यू है हम इसको यहां से use कर सकते हैं सबसे बड़ी वाल्यू होगी वह होगी वह 29 59 digits का होगा binary में और binary में जो सबसे बड़ी value होगी वो 100 digits के आसपास होगी ठेके यानि कि हम इसको ना ही A से represent कर सकते हैं ना ही B से और ना ही C से हम C से भी represent नहीं कर सकते हैं क्योंकि सबसे छोटी value है वो 97 digit के आसपास होगा इसी वज़य से D इसका सही answer है तो I hope you understand the concept कुछ doubt है कुछ query है तो पूच सकते हैं मैं फिर से explain करके आपको यहां से समझा जेता हूँ ठेके देखो दो चीज़े हैं यहनोंने question क्या बोला है कि question बहुत easy था हुनने बोला है कि हमारे पास कोई decimal number है ठेके और जो decimal number है वो 30 digit के आसपास है 30 digit यानि कि सबसे छोटी value है वो सभी zeros होंगे इस तरीके से यह वाली होगी 100 and so on ठेके और जो सबसे वाली होगी वो यह वाली कुछ ऐसे होगी यहां से ठेके यहां से लेकर यहां तक यह आपके पास एक 30 digit number है और उसी तरीके से यहां पर भी आप चेक करेंगे यह भी आपके पास 30 digit है बोट अफ देम आर 30 digits ठेके अब हमें इस कोश्च को देखने के लिए सबसे पर यह देखना पड़ेगा कि सबसे छोटी जो number है जैसे decimal number है हमें decimal को convert करना है want to convert this decimal number to binary हमें इसको binary में convert करना है ठेक है यहने कि decimal number की digits होंगी वो काफी कम होगी as compared to binary digit ठेक है हमें इसको binary digits में convert करना है तो मैं क्या करूँगा इस case में जो सबसे छोटी range है मैं इसको use करूँगा सबसे पहले और हम चेक करेंगे कि हमारा सबसे छोटी के विस पर हम बताएंगे कौनसा answer यहाँ पर क्या होगा अब जो सबसे छोटी value है इसके वाली होगी 10 raise to power 29 10 raise to power 29 ठेक है क्योंकि तब जाके यह total 30 digit वनता है 10 raise to power 30 नहीं होगा 10 raise to power 29 होगा ठेक है और जो सबसे बड़ी value होगी वो होगी 10 raise to power 30 माइनस 1 यह उसके सबसे बड़ी value होगी सबसे छोटी value कौन सी है और सबसे बड़ी value कौन सी है तो मैं सबसे छोटी value को ले लिया ठेक है तो वो होगा 10 raise to power 29 ठेक है और यह कौन सा है दिसर पर जानिक base 10 और उसी तरीके से अगर मैं same value को अगर मुझे convert करना है in terms of binary तो होगा 2 raise to power in with base 2 तो binary में है तो basically हमें इसकी value compare करना है अब ध्यान देना यह जो value है obviously वो हमेशा that should be very close to this हमें इसके बहुत ही closest value को यहां से बताना है और या फिर वो इसका बड़ी value भी हो सकती है ठीक यूँकि वो 2 की power दी आती है अब इसलिए हम bigger value भी ले सकते है तो इस तरीके से निकाल लो तो अगर दोनों case में हम check करेंगे यह ध्यान देना इसका जो base है वो 10 है और इसका base जो है वो आपके पास 2 है अब मैं क्या करूँगा अगर मैं इसको base 10 से ही अगर मैं इसके activate निकाल सकता हूँ आप खुद से इसको calculation से आप इसको यूज कर सकते है करने कुछ value हमारे पास आएगी that is n should be greater than or equal to 29 divided by logarithmic 2 और हमें इसकी जो value यज़र आएगी हमारे पास I think we have to take a seal value here और जो बार निकलेगी that should be 97 वो यहाँ पर 97 होगी यानि कि जो सबसे छोटी value है इन binary वो आपके पास 97 डिजिट का होगा और उसके according में हम बड़ी को निका सकते हैं बट obviously हमें एक छोटी से होगे तो मारा काम हो सकता है तो A B C नहीं हो सकता है क्योंकि C के case में सबसे छोटी वाली है वो 90 है वो 90 है और अब वसे हमें जो सबसे बड़ी होगी 97 होने चे इसी वज़े से अब वो लेगा कि D is the correct answer मैं D को इसका सही answer बोलूँगा तो नेक्स्ट यह आपके पास एक hexadecimal नंबर है और हमें hexadecimal नंबर को हमें convert कर उसे minus करना है that is also hexadecimal दो नंबर जो hexadecimal अगर हमें इसकी वाले को इदर बताना है तो पहले संबर को देखते हैं पहले नंबर है आपके पास FD with base 16 उसे minus करेंगे 88 with base 16 अब तो करने के दू तरीके या तो हम इस दो होगा ठीक है तो जैसे हमार पास D को रिप्रसंट करता है तो A is 10, B is 11, C is 13 and D is 14 ठीक है तो I think 13 होगा right 10 is A, 11 is B, 12 is C, 13 is D तो हम D की इदर लिखेंगे तो बाइनर में कनोट करेंगे तो वाली होगा हमार पास 1101 और यह जो रिप्रसंट कर रहा है A, B, C, D, E, F तो यानि की 1111 को रिप्रसंट कर रहा है ठीक है दूसरी आपके बास 88 है तो 8 को हम रिप्रसंट करेंगे 1, 0, 0, 0 और इसको मैं रिप्रसंट करेंगे 1, 0, 0, 0 ठीक है तो उसको मैनिस करेंगे इस तरीके से ठीक है और जब आपके प्रसंट को ने कालेंगे तो यहां से तो यहां पर बी नहीं है तो आगे बढ़ते हैं यहां से समॉलेस इंटेजर अपर बी नंबर इन तो आगे बढ़ते हैं यहां से next question देख लेता हैं यहां से हमारे पस The smallest integer that can be represented by 8-bit number in two's complimentation form is which of the following? again the smallest integer that can be represented by 8-bit number in 2's combination यानि जो सबसे छोटी value है वो आपके पास क्या होगी the correct answer here is option number B भी आपका सही answer है अगर आपके पास total n-bit number है और अगर मुझे इसको 2's combination को निकालना है तो सबसे जो छोटी value होगी वो minus 2 raise power n-1 होगी और जो सबसे बड़ी value होती है that is 2 raise power n-1 minus 1 यह value होती है तो एनकी इस case में अगर मैं 8-bit की value की बात करूँगा जो सबसे छोट value होती है minus 128 और जो सबसे बड़ी value होती है 127 के बीच में होता है तो इसी वजह से देखरेट answer here is option number B B आपका सही answer है okay चलो now let's move on to the next question here so give the answer here the number 25 base 6 in the base 6 is equivalent to dash in the binary number system again फिर से देख लेते हैं the number 25 base 6 in the base 6 is equivalent to dash in the binary number system तो जो हमारे equivalent number क्या होगी binary में इस number को हम कैसे लिख सकते हैं okay so correct answer here I think answer is also again option number B B ही इसका सही answer है एक वर देख लेते हैं हम क्या करेंगे 5 इंटू 6 रेस्ट पावर जीरो और फिर हमरे पास आएगा 2 इंटू 6 रेस्ट पावर है कि जो value आपर दिखेंगे वो option number B को ही represent करेंगा ठीक है so B is the correct answer जोना option number C बला था वो भी गलत है और option number A किया था वो भी गलत है the correct answer here is option number B B आपका सही answer है okay so now let's move on to the next question here this next decimal has 25 digits the number of bits needed for its equivalent binary representations is approximately okay I am saying the decimal has 25 digits आपकी बास एक decimal number है जो 25 digit का है और the number of bits needed for its equivalent binary representations यहने की same question है जो थोड़े पहले हमने कुछ में solve किया था बस फारक क्या हो गया कि पहले हमने वहां से 30 digits का यहां पर देगा था यहां से 25 हो गया तो गोशा कि 25 digits को अगर मैं binary में करनोट कर रहा हूं तो कितने बड़ी वाले होगी वह 10 रेस पावर 25 के आस पास होगी यह होगी हमारे पास minimum और यह है मेरे पास maximum तो अगर मैं minimum को क्या होगा हमारे केस में हम 10 रेस पावर 24 अब that is very close to ठीक है I am instead of saying less than equal to I should say very close to so it is close to 2 रेस पावर n तो दोनों का logarithmic ले लो so I am saying logarithmic 10 24 and that is logarithmic of 2 रेस पावर n तो यहने के कुछ असा होगा 24 is very close to log of n log 2 or you can say the value of n is very close to 2 square 24 divided by logarithmic 2 और अगर फिर लोगार्थमिक की I think I also have a calculator ना मैं रिच्छे करेता हूँ system पर calculator आता है हमारे पास अगर अपर available है तो ठीक है तो यह value आती है हमारे पास which is 0.301 और इसको multiply कर देंगे 24 से तो value होगी I think I think I am sorry this is again mistake कर दी है कुछ परसे आता है पीछे ठीक है तो हमने क्या क्या था हमने 24 को हमारे पास 24 था उसको हमने divide किया तो लोगार्थमिक तो value आपके पास I think जो आ रही है यह थीक से calculate नहीं हो रहा उनसे somehow यह फिर let me do one thing तो हम just give me a second तो हमारे पास 2 लॉग निकालेंगे तो इसकी value है 0.301 इस digit को मैं ले लिया है यहां से और इसको मैंने इस value को निकालने के बाद मैंने कर दिया है 24 divide by 24 24 24 divide by 0.302 something कुछ value होगे हमार पास 73 के आसपास होगी तो जो सबसे छोटी value होगे आपके पास 79 something कुछ है so that is like 79 something something तो इसके value होगी लगबग 80 के आसपास ठीक है यानि कि छोटी value होग आपके पास 80 होगी ठीक है तो I think you understand the concept तो यानि कि जो सबसे छोटी वाले होगी वो होगे आपके पास 80 और सबसे बड़ी वाले होगी maximum वो होगे I think 83 ठीक है और वो किसी भी option से match ने करेगा इसी वज़ा से none of them is correct इसमें कोई भी हाँ पर सही नहीं है ठीक है सही नहीं है कोई भी ओके चलो चलो again give the answer of the next question here the range of the numbers which can be stored in a 8th bit register is which of the following again the range of the numbers that can be stored in 8th bit register अगर आपके पास 8 bit register है तो इसकी value हांसे का हो क्या होती है तो correct answer here is option number A यानि सबसे चोटी value होती है minus 128 से लेकर सबसे बड़े ले होगी plus 127 के आसपास okay what will be the final output of d fifth law if the input string is this much अगर आपके पास प्लॉप है और हम आपको ये string input हम लोग यहां से दे रहे हैं तो आपका output यहां से क्या रहेगा वो हम यहां से बता रहे है यह फिर से चेक कर लेज़े question में क्या है कि हमारे पास एक deep free flop है ठीक है मैं screen पर आसे दिखाता हूं कि आपके पास ये deep free flop है deep free flop और इसके अंदर कुछ input है और विसके according में हमारे पास एक output भी रहेगा और इससा कॉम्रिमेडेशन भी निकलेगा ठीक है तो हमें बताना है कि अगर मैं इस string को यहां से दे रहे हैं तो आपका output यहां से क्या रहेगा and the correct answer here is option number A A आपका सही answer एको ध्यान दो deep free flop पर आप क्या होता है कि जो भी आपका input है वही आपका output भी रहेगा input और output दोनों सेम रहेगा अगर input 1 है तो output भी 1 रहेगा अगर आपका input 0 है तो output भी 0 बन जाएगा अब इन में फरक क्या होता है why we use deep free flop deep free flop हम इसलिए use करते हैं ताकि हम एक bit को save कर पाए जो bit की जो भी value है वह हम उसको use कर पाए future में क्योंकि ताकि वह जो value है वह एक flip flop में as a latch की तरह use करता है यानि कि वह memory को save करता है यानि कि अगर जैसे यह वाले string है आपके पास string हावर पास 11010011 अब इस input में यह नहीं बताया है कि हम left से right की तरफ evaluate कर रहे हैं या फिर right से left evaluate कर रहे हैं तो मैं इस तरीके से evaluate कर रहा हूं तो basically अगर मेरे पास पहला input 1 है तो output भी 1 निकलेगा फिर आपका दूसरा 1 होगा तो भी output 1 रहेगा फिर आपका next आपके पास 0 आएगा तो भी 0 रहेगा फिर आपका 0 आएगा तो भी output 0 रहेगा आपका input 1 रहेगा तो output भी 1 रहेगा input 0 रहेगा तो output भी 0 right इस तरीके से अगर पूरी string को आप पढ़ लेंगे और सबसे last जो bit को हमने आपके पास 1 रहेगा तो इसी वज़े से जो input last जो bit हमने डाली है वह आपके पास 1 है तो output भी आपके पास 1 ही निकलेगा इसी वज़े से a is the correct answer a जो है वो इसका सही आंसर है b इसका सही आंसर नहीं है अब ध्याद जना जब भी हम T flip flop use करते हैं तो T flip flop थोड़ा साला काम करता है यान कि toggle करता है तो यहां पर toggle नहीं कर रहा ठीक है तो I hope this much you understand right इतना आपको समझ में आया ठीक है तो अगर clear है तो आगे बढ़ते है next question है I think यही question है similar question लेकर आप बोला है कि what will be the final output of D flip flop if the string is zero zero one zero zero one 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 zero zero तो इस case में आपका output नहीं से क्या रहेगा तो अगेन जैसा बताया था कि जो भी आपका input है वही output रहेगा तो अगर मैं right से left की तरफ अगर मैं inputs को डाल रहा हूं तो जो सबसे last value रहेगी वही आपका output नहीं से निकलेगा इसी वज़े से जो output here is going to be zero only इसी वज़े से भी आपका सही आंसर होगा ठीक है चाला good next question है next question है the output of the sequential circuit depends on which of the following अगर आपके पास sequential circuit है उसका output किसके ओपर dependent होता है option number a that is present inputs only option number b that is past inputs only option number c is both present as well as past input and d is representing present outputs present outputs only right फिर से आपके चेक करो जब भी आपके पास sequential circuit आता है उसका जो भी output आपके पास रहेगा वो output किसके ओपर dependent होता है पहला कि हम सिर्फ present input के ओपर dependent करते हैं या फिर हम इसके past input के बारे में ही हम जो input है उसके ओपर ही dependent होता है इसका output यहां से आएगा या फिर वो बोद present और past भी हो सकता है and d is representing present outputs only and the correct answer here is option number c c इसका सही answer है क्योंकि जो sequence circuit जो भी input होगा वो past value को भी ले सकता है उसके अलाबा वो present value को भी ले सकता है इसी वाजय से c is the correct answer d इसका सही answer नहीं है c is the correct answer जो कोशन पर से देख लो the output of a sequential circuit depends on option number a present inputs only option number b past inputs only option number c both present and past inputs and d is present in outputs only and the correct answer is option number c both present as well as past next question है next question है in a ripple counter using edge triggered jk flip flops the pulse input is applied to the dash option number a that is clock input of all flip flops option number b clock input of one flip flop option number c j and k j and k inputs of all flip flops and d is j and k inputs of one flip flop फिर से लोगों नहीं नहीं पता है एक बार देख लो हमारे पास और पास ripple counter होता है तो पूछ रहे हैं कि जब भी आपके पास एक ripple counter होता है by using edge triggered jk flip flop आपका ये जो है आपके पास edge triggered है देखो चार चीज होती है हमारे पास या positive edge होगा या negative edge होगा या फिर level होता है या फिर positive level है या फिर negative level है या नहीं पूछा है कि हमारे पास edge triggered jk flip flop है और the pulse input is applied to which of the following जो आपका pulse है वो input जो है वो कैसे इसको apply करता है option number a that is clock inputs of all flip flops option number b clocks input of one flip flop c jnk flip flop of all flip flops jnk inputs of all the flip flops and ds jnk inputs of one flip flop तो ये देखो तो सबसे पहला मैंने आपके लिए ripple counter बनाया है screen पर अगर आपके available है दिख रहा है आपको तो इसको देख सकते हैं ये दिखा रहा है binary ripple counter तो इन्होंने क्या किया इस case में कि यह आपका flip flop है जो screen पर available है और यहां पर आप चेक करेंगे कि कुछ आपके पास pulse है ठीक है और यह आपके पास jk flip flop है अब ध्यान दिने दोनों case में हमने क्या किया है कि जो भी पहला jk flip flop है जो भी इसका output आ रहा है हमने दूसरे jk flip flop को हमें ऐसे clock कि तरह हमने यहां से बनाया है representing as a clock ठीक है तो यह चीज़ है जो आप यहां से देख सकते हैं और जैसे case में कर आप इस diagram में आप चेक करेंगे है I think कुछ हो डागराम है तो मैं आपको भी दिखाता हूं यहां से तो जैसे this is one more example here तेख और example जो है मैं आपना से बना दिया है जो भी आपका output आ रहा है हम उसको ऐसे clock देते हैं दूसरे flip-flop के ऊपर ठीक है अब यहीं उन्होंने पूछा हुआ है पहले और ध्यान देना इन दोनों case में जो भी आपका जे के flip-flop की values थी वह सेम थी अगर आपको यहां पर ध्यान रहेगा कि यह आपके पास ऐसे जो इंपुट है हमने जे और के दोनों case में हमने सेम इंपुट यहां से जलना था और अगर थोड़ा सावे जाएंगे इसके अदर और भी valuations और भी तरीके से हमने बजन करते हैं जैसे आप यहां पर चेक कर सकते हैं यहां पर भी आपने इन सभी के अंदर भी जो आपका इंपुट है ठीक है इन जे के वह सेम है सभी केस में ठीक है लेकिन जो आपका और पुट आ रहा है हम इसको ऐसे clock कितरे हम यहां से बनाते हैं अब इस question को फिर से देख लो ठीक है अगर आप स्क्रीन पर आपको सब चीज़े अबलेबल है दिख भी रहा होगा आ आप पर दिखाया है कि अ रिपल काउंटर यूजेंग एज ट्रिगर्ड जेके फिफलाउब दफ पॉल्स इंपुट इस अप्लाइट विच अप्लिंग जो आपका इंपुट है वह किसे अप्लाई करते हैं यानि कि जो इसका आउटपुट है उस आउटपुट को हम लोग कहां से डालते हैं ठीक है तो आप में आसो विश्री यू कन सी हीर जेके इंपुट्स तु आल जेके फ्लॉप सो सीग भी तक्रेक्ट आंसर येस अप्सलुटी राइट सी जो है वह इसका सहीं आंसर है ओके चाल आगे बढ़ता है नेक्स कोशन देख लेता है यहां से A sequential circuit output of 1 when an even number of 1 are inputs otherwise the output is 0 the minimum number of states required is dash option number a 0 B 1 C 2 and D is 3 पर चेक्ट करो A sequential circuit output a 1 when an even number the even number is greater than 0 for 1 inputs otherwise the output is 0 ठीक otherwise the output जो है वह आपका 0 है the minimum number of states required तो आपके पास minimum कितने states होती है आपके पास states निकलती है या तो आपके पास 0 होगी या फिर आपके पास 1 होगी 0 होगी या तो दो ही state आती है इस case में तो इसी वह जासे तर करेक्ट आंसर here is going to be option number c c इसका सही answer है that is 2 okay okay so what is the correct answer here the correct answer here is c चालो next question दिख लेता है if a clock with the time period t आपका time period जो है वो t है it is used with one state shift registers then the output of the final state will be delayed by option number a some values is there ठीक है तो ध्यान देना इस question को solve करने के लिए प्रहे होता है कि आपको shift registers क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए ठीक है और इसका जो delay कितना होगा delay के basis पर ही हम इस value को निकाल सकते है so the correct answer here is option number b b आपका सही answer है that is n-1 in to t seconds ठीक है तो यह आपको पास totalagain आपके पास यह फोस्क है by the the following that is n-1 । okay अगर आप कुछ चाहते हैं इस ने एक्समेरेशन तो मुझे बता वी सकते हैं इस सिंपल कान्फिगरेशन से तो ठीक है सिंपल ठीक है तो इस सिंपल ठीक है इंग वी अपने पास इन्हें रिपल इस सिंपल ठीक है आपको यहां से बताया भी था तो यह तो हम लोग कर चुक है यहां से सिक्वेंटर सिर्किट इस दीफिग फ्लॉप्स और लॉजिक केट्स इस शोन इन फिगर्स विद वे एक्स न वाई यहां से पूछा गया है कि इन सब की वैले सिया रहेगी तो यहां से पूछा गया है कि इन सब की वैले से रहेगी यह सब करेक्ट आंसर हीर इस ऑप्शन नुबर डी डी आपका सही आंसर है ठीक है डी इस अ करेक्ट आंसर तो उसको देख लो फिर से ठीक है क्या वुचा गया है सिक्यर सर्केट यूजिंग डीप फ्लॉप्स एंड लॉजिक गेट शोन फिलो ठीक है तो हमारे पास एक्स और वाई की वैल्यू हमारे पास इदर कीवन है ठीक है तो और जेडिशा उट्पूट दा सर्केट इस विशुट फॉलिंग जो आपके पास जो सर्केट है वह किस तरीके से इदर बिहेव कर रहा है तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें दो चीज़ें हमें करनी पड़ेगी ठीक है इस लिए चएक भी करें इस केस में तो इस जो भी इनपुट आपके पास है उन्सबकी वैलिसका यहां पर पुट करो ठीक है वहां से अब इसको टाल सकते हैं पहला उप्श्न को यही आपके पास यह एक एक क्वेशन बना लो ठीक है आपके आपके बना के इदा दिखा भी तो यहां से तो जैसे यह आपके पास एक डे फिपलॉप है तो यह नहीं कि अगर आप इधर चेक करेंगे यह जो आपके पास आ रहा है यह इधर आपके पास जैड को रिप्रेजंट कर रहा है और यह आपके पास अगरेज़ ऑस एक्स कॉंप्लिमेटेशन हएगा तो इसी वजए से बदल्ब जो एक्वेशन यह एक्स इक यहां से देख रहे हैं ठीके तो एक्स कॉंप्लिमेटेशन जैड और उसी तरहिके से यहां से जो आपके पास इतर आ रहा है यानि कि इसका जो कॉंपलिमेंटेशन होगा Q कॉंपलिमेंटेशन यह आपके पास होगा Q कॉंपलिमेंटेशन और Y तो Y Q कॉंपलिमेंटेशन इदर आपके पास आएगा और इन दोनों केस में यह जो आपके पास value इदर निकल रहा है इदर से ठीक है तो I think you should be able to find that is X कॉंपलिमेंटेशन Z प्लस Y कॉंपलिमेंटेशन Q ऐसा कुछ इदर आपके पास इदर आएगा ही ठीक है तो बेसिकली इसमें प्रॉब्लम क्या होता है कि इस उपरे कॉशन के अदर यह जो लास्ट की जो लाइन है ना इससे थोड़ा सा आपको difficulty आती है कि शाद यह क्या दिखा रहा है तो basically that is इस प्रजानी का circuit तो यानि कि सबसे पहला आपकरना क्या है कि इन दोनों की इक्वेशन है उस इक्वेशन इसकी इक्वेशन यहां से डाल दो इक्वेशन टोलने हैं से क्या आपके पास आ रही है ठीके जैसे अगर फिर से आप देख चेक करेंगे इदर से तो यह आपके पास था x कॉम्प्लिमेटेशन as well as q और यह आपके पास था y as well as q कॉम्प्लिमेटेशन तो final जो इक्वेशन थी इदर that is x कॉम्प्लिमेटेशन q plus y q कॉम्प्लिमेटेशन ऐसा कुछ एक्वेशन जो है वो इदर आपके पास आएगी दूसरा फिर आपके बास यह d free flop है तो इस d free flop के अंदर जो भी input रहेगा वो ही आपका output इतर भी रहेगा ठीके अगें जो भी आपका input रहेगा वो ही आपके बास output यहां से रहेगा अब इन्होंने बोला है कि यह जो free flop है वो किस तरीके से काम कर रहा है ठीक है जैसे पहले तो देख लो circuit कैसे काम कर रहा है तो circuit को अब देख चेक कर लो और फिर हमें इस equation को आप चेक कर लो इसे पहला option है आपके पास SR flip flops with inputs X is equal to R and Y is equal to S यानि कि अगर मैं यहां पर R दे रहा हूं और मैं यहां से S दे रहा हूं तो यह आपका जो flip flop को कैसे behave कर रहा है दूसरा option है कि हमने इदर पहले S दे दिया है और यहां पर आपके पास R दे दिया है इस तरीके से behave कर रहा है और ऐसे ही C को हमने use कर दिया है और D को हमने यहां से use कर दिया है because obviously there's a little lengthy है थोड़ा सा lengthy हो सकता है यहां से तो what you can do here is दो चीज़े आप यहां से कर सकते हो या तो you can find this equation ठीक है इसकी value यहां से निकाल लो और तो what you can see here is कि जो भी value आपके पास आ रहे है बस उसकी value को put करने की कोशिच करो इस equation में से and then you should find the equation तो जैसे मेरी equation यहां पर जो थोड़े पहले आपको बनाया था उस equation को use करो and just put these values and check करो कि क्या इस तरीके से behave कर रहा है या नहीं कर रहा है ठीक है फानल जो भी equation थी आपके पास ठीक है जैसे इधर equation थी आपके पास x complementation और यह आपके पास q था और यहां से जो equation थी आपके पास that is y as well as q complementation थी तो हम लोग क्या कर सकते हैं पहला option में है कि हमें जहां पर भी एक साथ दर डाल दो यानि अगर मैं आर कॉंपलिमेटेशन क्यू पर रहो प्लस y की जिखह पर मैं एस q कॉंपलिमेटेशन कर देंगे दूसरा option कुछ है ऐसा है आपके पास that is r कॉंपलिमेटेशन क्यू प्लस r q कॉंपलिमेटेशन जिखा आयेगा option no.3 आप यहां से जै कॉंपलिमेटेशन क्यूँ यहां से देंगे और यहां से आपके पास आयेगा that is k q कॉंपलिमेटेशन और जो लास्ट ओप्शन है वह आपके पास रिपेजन कर रहा है एक यह अगर आपको शहत याद होगा कि जब भी हम जे के फिलॉप को यूज करते हैं तो उसकी जो करेक्रिक्रिस्टिक एक्वेशन है वो इसको ही रिपेजन कर रहा है अगर आपने डिस्ट लोजिक आपने पड़ा है तो इसकी जो जो इसकी करेक्रिस्टिक टेबल है जो इसकी जो इक्वेशन अगर आप इक्कुरिक्वेशन करोगे किससे मैंच कर रहा है तैन यृ शुट बौिड फाइंड इसको बहुत इसको सॉल्व कर सकत US अगर आपको एक्वेशन को बनाना पड़ेगा और उसको sogar पाएंगे, तो you can see here the correct answer will be option number D, D आपका सही answer है, जो आपके पास इदर आया भी है, ठीक है, चलो, next question, in a ripple counters using h-triggered jk flip-flops, the pulse applied to which of the following, I think यह हम पहले कर चुके हैं पहले से, यह वाला question है, I think यह क्या दो कोशन लिबचे हैं हमारे पास, the number of columns in the state table of a sequential circuit with m flip-flops and n inputs is option number A, that is m plus n, option number B, m plus 2n, option number C, 2m plus n, and D is representing 2m plus 2n, the number of columns in a state table for sequential circuit m flip-flops and n inputs is which of the following, क्याने की जो आपकी जो column है, जो table हम बनाते हैं, sequential circuit के अंदर, तो उसके अंदर कितने column बनते हैं, yes, the correct answer here is option number C, C आपका सही answer है, that is 2m plus n, 2m plus n, तो basically simple सा concept है, या तो जो भी flip-flop है, अगर imagine करो कि जो भी sequential circuit है, ऐसा भी हो सकता है, कि आपके बस एक flip-flop है, if we have one flip-flop, ठीक है, जैसे मैंने J के flip-flop को यहां से बना दिया है, this is J, and this representing K, यह आपके outputs है, तो हम क्या कर डालते हैं, state के अंदर, सबसे पहले हम बनाते हैं, J, K, Q, as well as Q, N, तो यह values हम लोग यहां से निकालते हैं, ठीक है, अब जैसे इस case में डालता है, आपके पास 1 था, और जो input था, वो आपके पास 2 था, तो इसकी total values के दिने रहेगी, इसको put करने की कोशिश करो, जैसे पहला option है, आपके पास M plus N है, यहांने की 1 plus 2, तो total आपके पास आ रहे है, 3, लेकिन हमरे पास कितने problem निकले हैं, हैंसे total 4 निकले है, second case में चेक करो, यहां से आपके पास 1 plus 4 यहां पर आएगा, जो कि यहां पर आएथिंग representing 5, जो भी यहां से match नहीं कर रहा, option number C, यहांने की 2 into 1 plus 2, that is representing 4, तो यहां से exactly match कर रहा है, और last option चेक करो कि यह भी match नहीं कर रहा, ठीक है, तो यहां पर मैंने क्या किया कि मैंने इसको sequential circuit बनाया है, और इसका रहा है, और इसका रहा है, और जो भी इसका output आ रहा है, ठीक है, फिर दूसरे यहां से डाल दो, ठीक है, तो इसके भी 2 input रहेंगे, तो accordingly इसके कितने input रहेंगे, और कितने output रहेंगे, इसके total, कितने columns की value रहेंगे, उसके कौन से values यहां से, मतलब कितने column नहीं लेंगे, वो इस question नहीं पूचा गया था, पहले बस friendly आप यहां से बता सकते हैं, तो C रहां से और उसके कर्म नहीं और सो से नहीं पनी है, तो C इस iki मतने रहेंगे पूच्वेशन नहींगे, पहले बेसिदोन वाव कि आपके बाद जो भी फिल्टॉव हम लोग यूज कर रहे हैं मोस्त अब जैसे हम लोग यहाँ पर शिफ रजिस्ट को यहां से यूज करते हैं तो हम जितने भी शिफ्स रजिस्टर को बनाने के लिए हम कौन से फिल्टॉफ को जर्नली यूज करते हैं most of the time most of the time so the correct answer here is I think all the above तो सब भी हम लोग यूज़ करें देखो basically क्या है कि जितने भी आपके पास shift register साब बनाते हूं most of the time आपके पास d free flop भी आता है और हम लोग यहां से t free flop को भी यूज़ करते हैं हम यहां से d को भी यूज़ करते हैं और हम यहां से j को भी यूज़ करते हैं तो सारी t को भी यूज़ करते हैं तो हम लोग most time we use d free flop as well as we also use t free flop but jk होता कहे jk is a special free flop जो जिससे हम jk से ही हमने d को बनाया था और jk की बज़े से ही हम t को भी यूज़ करते हैं nisका जो सही आंसे ना ता जिसका जो सही आंसे जो इनका जो इनका जो कर्या दो इनके सब्सक्राइब अ कुछ पर था तो यहांपर देंगे क्योंकि और हमें जे बहुता किया है तो एक बिसिक घयrie है और यौश रहुत कर सकते हो पसक्राइक को बनाने के लिए और इसको आज सही आंसर है चलो मैंने सभी को उल्मूस हमने और कवर करी दिया यहां से अब जो हमारे कोशन बचेंगे हैं सभी कोशन के सारे सारे कोशन हमारे हुई चुका है तो देखे उसका expression में आपको दिखाता हूं हमारे पास कहीं पर आपने इसी चीज़ को क्या होते हैं तो जैसे शिफ्ट रजिस्टर्स में आप ने देखा कि कई टाइप आप शिर्फ रच्टर हम लोग बना सकते हैं तो इस तरीके हमेरे पास बहुत सारे रिज्टर समयन पास आते हैं अब जैसे पहला केश है हमेरे पास यानिकी कुछ इस तरीके से सरकेट आपके पास आता है यानिकी जैसे यह आपके बास deep flip-lop है इसका जो output होगा हम दूसरे के इंपुट देंगे इसका जो output होगा वो इसके इंदर डालेंगे और फिर इसको हम यहांपर डालेंगे तो basically हो क्या रहा है कि ठीक है तो basically इस तरीके से क्या हो रहा है कि जो भी आपका पहला flip-lop 1 का जो भी output है हम दूसरी के दर ऐसे input देते हैं ठीक है तो अगर इस पूरी case में करेंगे ना तो यहां पर डिले आएगा क्योंकि जब तक आपने flip-flop 1 की value आप नहीं निकाल पा रही है तब तक आप flip-flop 2 की value को हम evaluate नहीं कर सकते और जब जब तक हम इसकी value नहीं करेंगे तब तक हम इसको evaluate नहीं कर सकते तो एक तो आपके बास डिले होगा और यह किस case में होगा जब आपके बास serial in और serial out registers को आप यूज करते हूं दूसरा होता आपके बास that is serial in and parallel out तो अगर आप यहां पर चेक करेंगे तो basically हमने क्या किया है कि same चीज यहां पर भी है कि आपने जो serial जो भी input आपने दिया है उसी का delay जो है मतब जो उसका output है वो हम दूसरे flip-flop के इंदर हम लोग डालते हैं तो obviously you can get some delay ठीक है और हम जब हम हम इसको बोलते हैं कि हमार पास वो parallel out है तो इसका अदब है कि जो outputs है इनका वो हम यहां से read कर रहे है तीसरा है आपके पास parallel in and serial out तो यानिकी इन सब का जो भी आपके पास inputs हैं आप उसको parallel ही दे रहे हैं और उसके यहां से output है वो यहां से निकाल सकते है और आपके पास parallel in and parallel out तो यानिकी जो भी इनका input है वो हम parallel ही दे रहे हैं और उसका आउटपूट है वो भी हम परले ही हम लोग यहां से निकाल रही है तो पहले चीस्तों है कि हमरे पास चार टाइप का है तरफ पुर टाइप अब अगर आप धियान देखोगे तो पहले जो दो केसे थे हमारे पास ठीक है वेचे सीरेल इन एंद सीरेल आउट एसले परलेल है इफ एक क्लॉक विद्ट अइन पूरियट ती एक फ्रिफ्फलोप का जो टाइम पेरिड़ आपके पास आएगा फ्रिफ्फ्लोप का उसको हम use करते हैं दूसरी state के अंदर पहला जो input होगा उस input को हम दूसरे के अंदर ऐसे output हम जो output है वो हम दूसरे के अदर ऐसे input दे रहे हैं तो यानि कि हम serial in दे रहे हैं serial in यानि कि जो भी input आपके पास आ रहा है वो serial ही आपके पास आ रहा है तो जो भी आपके पास चैक कशानने यहाऊ से इस स्टेटमेंट से आपथा चैक करो, और फाइनल स्टेट है वो फाइनल स्टेट का जो है कितनी delay होगा, ध्यान देना फाइनल नहीं पूछा है, टोटल फाइनल value नहीं पूछा है उसने final state के पूछा है कि final state का output कितने time तक ही वो delay करेगा ठीक है तो आपके पास पहले n-1 जो है उन सभी का जो भी output आ रहा है वो उसके basis पर हम सको final तक पहुँचेंगे तो इसी वजह से भी इसका सही answer है ठीक है I hope you understand अकाश ठीक है तो let's meet in the next class ठीक है अब दूसरी क्लास है मेर फास फर UGCnet तो वहाँ पर मिलते हैं and have a good time 12 of you, bye-bye, take care और let's meet ठीक है, bye-bye to all of you This series is very important for the students who are preparing for NIC Milit Scientist B as well as Scientist A We are covering all the previous questions from 2016 16-2022 So all the last 7 year questions we have already covered we are covering all these questions in this series and if you like this session please subscribe to the channel and share with your friends and at the same time please install our Android app from the Google Play Store and you can also use our contact numbers that is 9821-876104 Now let's